Units and measurement chapter part 2। तो पार्ट 2 में हम बात करेंगे units की। इससे पहले वाला पार्ट अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो उसे एक बार ज़रूर देख लीजिए। और साथ ही मैथमेटिक्स का जो सिलेबस है वो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है, तो उन सभी चैप्टर्स की videos का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात करते हैं units की। हमारा चैप्टर ही units and dimensions है, तो तब सबसे पहले हम बात करेंगे units क्या होती हैं या यूनिट क्या है। What is unit? Unit की क्या डेफिनेशन बनेगी, तो मैं आपको डेफिनेशन समझाऊंगा भी और इस तरह से लिख के दिखाऊंगा कि आपको याद भी हो जाएगी। यूनिट क्या है, देखिए, अ चूजन स्टैंडर्ड। तो हमने क्या किया है, एक स्टैंडर्ड चूज कर लिया है ऑफ द सेम काइंड। जैसे एग्जाम्पल, आपको लंबाई नापनी है, तो लंबाई नापने के लिए आपने क्या किया, एक स्टैंडर्ड को चूज कर लिया। जैसे एग्जाम्पल, मुझे लंबाई नापनी है, मेरे पास कोई भी स्केल वगैरह कुछ नहीं है, तो मैंने क्या किया, लेंथ को नापने के लिए मैंने एक स्टैंडर्ड चूज कर लिया। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ये मेरे पास रिफिल था, तो इस रिफिल का जो इतना बड़ा साइज है इसे मैं एक यूनिट कह रहा हूँ। अब मुझे अगर लेंथ नापनी है दो पॉइंट्स के बीच में, मान लीजिए हमारे पास एक पॉइंट है ए, एक पॉइंट है बी, तो इस ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच में कितना डिस्टेंस है, तो मैंने क्या किया, अपनी इस जो स्टैंडर्ड ये चूज कर रखा था इससे मेजर कर लिया। तो इस तरह से मैं कहूँगा कि ए और बी के बीच में एक यूनिट का डिस्टेंस है। ठीक है, इस यूनिट का नाम मैंने क्या रख दिया, <clears throat> इंच रख दिया। तो मैं कहूँगा कि ए और बी के बीच में एक यूनिट यानी कि एक इंच का डिस्टेंस है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, एक स्टैंडर्ड चूज करते हैं सेम काइंड का, क्योंकि हमें लंबाई नापनी थी, तो हमने जो स्टैंडर्ड चूज किया है वो भी कैसा है, वो देखिए लंबाई को बता रहा है, सीधा सीधा बिल्कुल स्ट्रेट है। ठीक है, तो हमने एक स्टैंडर्ड चूज कर लिया ऑफ द सेम काइंड। उसके बाद देखिए ये करेगा क्या, जो हमने स्टैंडर्ड चूज किया है, तो ऑफ द सेम काइंड, उसके बाद आपको क्या लिखना है, टेकन एज रेफरेंस। तो टेकन एज रेफरेंस, तो हमने एक स्टैंडर्ड चूज किया सेम काइंड का, जैसे हमें चीज नापनी है उसी तरह का एक स्टैंडर्ड चूज किया ताकि हम उसे रेफरेंस की तरह यूज करें। ठीक है, in order to measure the physical quantity. तो फिजिकल क्वांटिटी हमने पिछले चैप्टर, सॉरी पिछले पार्ट में पढ़ा था। तो पिछले पार्ट में हमने बात की थी फिजिकल क्वांटिटी क्या है। जैसे लेंथ एक फिजिकल क्वांटिटी है, तो लेंथ वाली फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हमने एक स्टैंडर्ड चूज कर लिया उसी तरह का। लेंथ को चूज, लेंथ को नापने के लिए हमने क्या किया, एक ऐसी चीज को मेजर कर लिया। तो इस तरह से ये रेफरेंस ले लिया हमने ताकि हम उस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर सकें। तो इसे ही कहा जाता है यूनिट। आई होप अब आपको यूनिट के बारे में पता चल चुका होगा यूनिट क्या है। तो यूनिट के बारे में हमें पता चल चुका है। अब हम बात करेंगे कि किसी फिजिकल क्वांटिटी की मेजरमेंट का मतलब क्या होता है। तो इसको पहले हम समझते हैं, इसके बाद इसकी डेफिनेशन वगैरह लिखेंगे या इसका मीनिंग वगैरह लिखेंगे। तो ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। हमें लेंथ नापनी है, यानी कि ए और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है इसे हमें मेजर करना है। तो फिजिकल क्वांटिटी यहाँ पर क्या है, डिस्टेंस, या यूँ कह लीजिए लेंथ, उसे मेजर करना है। तो कैसे मेजर करेंगे देखिए, तो इसको मेजर करने के लिए जो हमने क्या किया था, एक यूनिट ये रही हमारी, इसको हमने स्टैंडर्ड मान लिया था। तो ये देखिए कितनी बार इसमें आ रही है, एक बार और दो बार। तो हम ये कहेंगे कि ए और बी के बीच का जो डिस्टेंस है वो दो units है, और इस यूनिट को हमने नाम क्या दिया था, इंच। तो हम कहेंगे ए और बी के बीच का जो डिस्टेंस है वो दो units यानी कि दो इंच आ रहा है। तो measurement of a physical quantity का मतलब क्या है देखिए, तो ये एक प्रोसेस है। तो इसको ऐसे लिखेंगे, इट इज अ प्रोसेस। तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम क्या करते हैं, इन विच फिजिकल क्वांटिटी, जिस फिजिकल क्वांटिटी को हम मेजर कर रहे हैं उसे कंपेयर करते हैं। तो is compared with the number of times the chosen standard. तो अभी हमने क्या किया, ए और बी के बीच में जो लेंथ है उसको मेजर किया। कैसे मेजर किया? तो एक बार और ये दो बार। तो हमने क्या किया, इस फिजिकल क्वांटिटी को कंपेयर किया इसके साथ जो हमने स्टैंडर्ड चूज कर रखा है, इसके साथ कंपेयर कर लिया कि इसमें दो बार आ रहा है। तो पता चल गया कि ए और बी का बीच, बीच का डिस्टेंस 2 units यानी कि 2 इंच है। तो ऐसा प्रोसेस जिसमें फिजिकल क्वांटिटी को कंपेयर करते हैं कि कितनी बार इसमें हमारा जो चूजन स्टैंडर्ड यानी कि यूनिट है वो कितनी बार इसमें आ रहा है, ठीक है, is contained in the given physical quantity. तो जो भी हम फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रहे थे उस फिजिकल क्वांटिटी में, इस डिस्टेंस में हमारा जो स्टैंडर्ड है वो कितनी बार आया, उसी को कहेंगे मेजरमेंट। तो हो गई मेजरमेंट कि ए और बी के बीच में हमारा जो चूजन स्टैंडर्ड है, यूनिट है, वो कंटेंट कितनी बार आया, इसमें कितनी बार आया, दो बार। तो इस तरह से मेजरमेंट हो जाती है। तो इसमें आपने ये सीखा कि जब भी हमें मेजरमेंट करनी होती है तो हमें पहले एक यूनिट सिलेक्ट करना होता है, एक स्टैंडर्ड चूज करना होता है। तो हम कह सकते हैं कि मेजरमेंट जो का जो प्रोसेस है इसमें दो स्टेप्स होते हैं। इट इंक्लूड्स, स्टेप्स तो नहीं बोलेंगे, टू कंपोनेंट्स। इसमें दो चीजें इन्वॉल्व हैं। देखिए, जब भी आप कोई भी फिजिकल क्वांटिटी मेजर करेंगे तो पहली चीज क्या इसमें है, पहली चीज है देखिए सिलेक्शन ऑफ अ यूनिट, कि आपको यूनिट सिलेक्ट करनी होती है कि ए और बी का बीच का डिस्टेंस नापना है तो यूनिट क्या सिलेक्ट करें, ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम चाहे तो units छोटी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे ये है, ये छोटी यूनिट हो गई, तो सिलेक्शन ऑफ यूनिट। दूसरा मेन पार्ट क्या होता है मेजरमेंट में, न्यूमेरिकल फैक्टर या न्यूमेरिकल वैल्यू, कि जब हमने इसको मेजर किया तो इसमें ये कितनी बार आया, दो बार, तो वो जो दो वैल्यू है उसे क्या बोलेंगे, न्यूमेरिकल फैक्टर या फिर न्यूमेरिकल वैल्यू। तो इस तरह से फिजिकल क्वांटिटी का मेजरमेंट किया जाता है। लेकिन उसके लिए क्या ज़रूरी है, उसके लिए हमें पता होना चाहिए यूनिट क्या है, कितनी है, तो यूनिट के बारे में पता होना चाहिए। तो हमने यूनिट के बारे में पढ़ लिया और फिजिकल क्वांटिटी को कैसे मेजर करते हैं ये भी जान लिया। तो इस तरह से अभी तक की क्लास में हमने ये जान लिया कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, कितनी तरह की फिजिकल क्वांटिटी होती हैं और साथ में यूनिट क्या होती है और फिजिकल क्वांटिटी की मेजरमेंट का क्या मतलब होता है।